वेलकम जी। इस वीडियो में हम इनहेरिटेंस के टॉपिक को ही कंटिन्यू करेंगे। uh, इसको थोड़ा जावा पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, कुछ जो टर्म्स हैं वो आपकी रिवाइज भी हो जाएंगी जो आपने ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के कोर्स में देखी थी। सो, जब हम इनहेरिटेंस की बात करते हैं तो इसमें एक सुपर क्लास होती है और एक सब क्लास होती है। इस तरह की क्लासेस इन्वॉल्व होती हैं जिनमें से जो पेरेंट क्लास होती है, जो जनरलाइज्ड फॉर्म होती है, उसको हम सुपर क्लास कहते हैं और जो स्पेशलाइज्ड फॉर्म होती है उसको हम सब क्लास कहते हैं। जिस तरह से हमने जनरलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन वाले जो वीडियो थी उसमें हमने देखा था कि हमारे पास शेप की जो है <clears throat> जो है वो एक जनरलाइज्ड फॉर्म बन रही थी, ठीक है। तो वो जो शेप है, शेप की एक जनरल क्लास बन जाएगी, ठीक है, जिसको बार बार रीयूज़ किया जा सकता है। और जो हमारी स्पेशलाइज्ड क्लासेस थी जिसमें हमारे पास स्क्वायर था, रेक्टेंगल था, सर्कल था वगैरह वगैरह, वो उन्हीं जनरलाइज्ड क्लास को यूज़ करते हुए जो है उसके करेक्टरिस्टिक्स को यूज़ करते हुए नई क्लासेस डिराइव्ड की जा सकती हैं, ठीक है। So you can think of the sub class as an extended version of the super class. Super class एक हमारे पास पहले से बनी पड़ी है, ठीक है, तो जो सब क्लास होगी वो एक्सटेंशन होगी सुपर क्लास की, यानी कि उसका एक नया वर्जन होगा, उसमें कुछ नई चीज़ें होंगी, सुपर क्लास वाली तमाम चीज़ें होंगी, प्लस सब जो है इसकी कुछ अपनी ख़ास चीज़ें होंगी जिसकी वजह से उसको स्पेशलाइज्ड फॉर्म या स्पेशलाइज्ड क्लास कहा जाता है। तो जो क्लास पहले से एग्जिस्ट करती है जिसको हम सुपर क्लास भी कहते हैं, पेरेंट क्लास भी कहते हैं और बेस क्लास भी कहते हैं, ठीक है। और जो नई क्लास हम डिराइव करते हैं, जो नई क्लास हम सुपर क्लास को यूज़ करते हुए बनाते हैं, उसको हम सब क्लास या चाइल्ड क्लास या डिराइव्ड क्लास कहते हैं, ठीक है। अगेन चाइल्ड जो है वो इनहेरिट करेगा क्या, तमाम कैरेक्टरिस्टिक पेरेंट के, और चाइल्ड के पास कुछ अपने कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। और ये जो चीज़ें इनहेरिट करता है, कैरेक्टरिस्टिक्स जब मैं बात कर रहा हूँ तो वो कौन कौन सी चीज़ें इनहेरिट करेगा, वो मेथड्स को इनहेरिट करेगा, वो फील्ड्स को इनहेरिट करेगा पेरेंट की, लेकिन कौन सी फील्ड्स को वो हम देखते हैं। इनहेरिटेंस की यूएमएल नोटेशन क्या है कि एक हमारे पास पेरेंट क्लास होगी, और एक हमारे पास चाइल्ड क्लास होगी, ठीक है। पेरेंट क्लास के अपने कुछ डाटा मेंबर्स होंगे, कुछ अपने बिहेवियर या मेथड्स होंगे। इसी तरह से चाइल्ड क्लास के कुछ अपने डाटा मेंबर्स और बिहेवियर होंगे। और ये रिलेशनशिप शो किससे किया जाता है? ये रिलेशनशिप इस एरो से शो किया जाता है। और ये एरो जो है, ये एरो लाइन के साथ जो एरो है, ये हमेशा किसकी तरफ होगा? पेरेंट क्लास की तरफ होगा, ठीक है। ये एरो हमेशा पेरेंट क्लास की तरफ होगा। तो जिस तरफ ये एरो होगा वो क्लास क्या होगी? पेरेंट होगी, ठीक है। और ये लाइन जिस तरफ होगी वो क्लास चाइल्ड होगी, ठीक है। तो ये इस का रिलेशनशिप या इनहेरिटेंस का रिलेशनशिप शो करने का तरीकाकार है यूएमएल में। इनहेरिटेंस के सिंटेक्स को देख लेती हैं। पब्लिक, अगेन पब्लिक हमारे पास एक्सेस मॉडिफायर है। उसके बाद क्लास का कीवर्ड यूज होता है। उसके बाद आप क्लास के कीवर्ड के बाद आप बताते हैं चाइल्ड क्लास का नाम, ठीक है, जो नई क्लास आप डिराइव कर रहे होते हैं, ठीक है, जो नई क्लास आप डिराइव कर रहे होते हैं उसका नाम बताते हैं और कीवर्ड यूज करते हैं एक्सटेंड्स का। ये एक्सटेंड्स का कीवर्ड जो है ये शो करवाता है जावा में कि ये इज्जे का रिलेशनशिप जो है इस्टेब्लिश किया जा रहा है, ठीक है। और ये रिलेशनशिप किसके दरमियान होगा? चाइल्ड और पेरेंट के दरमियान होगा। तो इसका क्या मतलब है कि ये जो चाइल्ड क्लास होगी इसमें पेरेंट के तमाम जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो इनहेरिट हो जाएंगे। दूसरा, आप इसको इस तरह से देख देख सकती हैं कि स्पेशलाइज्ड क्लास जो है वो एक्सटेंड करती है किसको? जनरलाइज्ड क्लास को, या डिराइव्ड क्लास एक्सटेंड करती है किसको? बेस क्लास को, ठीक है। अब ये अगेन एक्सटेंशन का क्या मतलब है कि हमारे पास पहले से कुछ मौजूद है, उसमें हम कुछ नई चीज़ें ऐड कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर ये एक विंडो है, ठीक है, इसका कुछ कोड है, ये कुछ, इसका कुछ कोड लिखा गया है जिससे ये विंडो बनी है, ठीक है। अब ये मैं विंडो बनाना चाहता हूँ, ठीक है। इस विंडो में एडिशनल चीज़ें हैं कुछ। ये ए, मेरे पास एक मेन्यू बार है और ये मेरे पास एक बटन है। अब अगर इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट नहीं करता तो मुझे क्या करना पड़ना था, या इनहेरिटेंस अगर मैं यूज़ नहीं करता तो मुझे ये जो नई विंडो बनानी थी इसमें मुझे पूरा कोड लिखना पड़ना था, जो कोड इस विंडो का है वो भी लिखना पड़ना था, प्लस मुझे ये मेन्यू बार के लिए कोड लिखना पड़ना था और बटन का कोड लिखना पड़ना था, ठीक है। तो इनहेरिटेंस से रीयूजेबिलिटी हम किस तरह से देखते हैं कि हमें ये जो पहले से एग्जिस्टिंग चीज़ है इसका कोड नहीं लिखना पड़ेगा। ये पहले से कोई क्लास बनी हुई है विंडो के नाम से मिसाल के तौर पर, और ये जो न्यू विंडो है वो एक्सटेंड कर लेगी किसको, वो जो विंडो की क्लास है उसको, ठीक है। इसमें ये जो न्यू विंडो की क्लास होगी इसमें ये वाले कोड कह लें आपके पास ऑटोमेटिकली इनहेरिट होके अवेलेबल होगा, प्लस हम इसमें ये जो नई एडिशनल चीज़ें हैं ये ऐड कर लेंगे और ये उसकी स्पेशलाइज्ड फॉर्म बन जाएगी, ठीक है। सो इनहेरिट क्या क्या होता है? तो सब class inherits all the members जो कि उसकी फील्ड्स हैं, मेथड्स हैं, और एक और चीज़ होती है नेस्टेड क्लासेस जिसको हम डिस्कस करेंगे अपने कोर्स में आगे जब हम इसको यूज़ करेंगे। So sub class inherits all the members from its super class. तो सुपर क्लास के तमाम मेंबर्स को इनहेरिट करती है, तमाम पब्लिक मेंबर्स को, ठीक है, तमाम पब्लिक मेंबर्स को इनहेरिट करती है, कंस्ट्रक्टर्स को इनहेरिट नहीं करती। सब क्लास में कंस्ट्रक्टर, पेरेंट क्लास के कंस्ट्रक्टर अवेलेबल नहीं होते, कंस्ट्रक्टर मेंबर्स नहीं होते, that's why constructor super class का जो कंस्ट्रक्टर है या पेरेंट क्लास का जो कंस्ट्रक्टर है उसको हम सब क्लास से कॉल तो कर सकते हैं, उसको भी हम देखेंगे, ठीक है। कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपने जहन में याद रखने हैं, ठीक है। नंबर एक, तमाम पब्लिक मेंबर इनहेरिट हो जाएंगे सब क्लास में। जो सुपर क्लास की, फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास कोई दो क्लासेस हैं, एक क्लास मेरे पास ए है और एक क्लास बी ए से इनहेरिट हो रही है, तो ए में जितने भी पब्लिक मेंबर होंगे वो ऑटोमेटिकली इनहेरिट हो जाएंगे, वो बी, बी जो बी क्लास है उसमें ऑटोमेटिकली अवेलेबल होंगे। ऑटोमेटिकली अवेलेबल होने का मतलब क्या है कि बी क्लास के अंदर मैं उनको डायरेक्टली एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है। नंबर टू, प्राइवेट मेंबर्स जो हैं, प्राइवेट मेंबर्स इनहेरिट नहीं होते। इसका क्या मतलब है कि जो हमारे पास अगर क्लास में प्राइवेट मेंबर हैं, पेरेंट क्लास में हमारे पास प्राइवेट मेंबर्स होंगे, फॉर एग्जांपल कोई तीन प्राइवेट मेंबर हैं और दो हमारे पास पब्लिक मेंबर्स हैं, ठीक है। अब ये जो क्लास बी इसको इनहेरिट कर रही है, इसमें ये जो प्राइवेट मेंबर्स हैं अगेन ये डायरेक्टली इसमें एक्सेसिबल नहीं होंगे।
ये प्राइवेट रहेंगे इस क्लास ए तक। अगर बी क्लास इनको एक्सेस करना चाहिए चाहती है तो इसका ये मतलब है कि ए क्लास के अंदर जो पेरेंट क्लास है उसमें कुछ पब्लिक मेथड्स अवेलेबल होने चाहिए जिसके थ्रू बी क्लास उसको एक्सेस कर सके। क्यों? पब्लिक मेंबर्स जो हैं वो इनहेरिट हो जाते हैं, इसका क्या मतलब है, बी के अंदर वो डायरेक्टली इस्तेमाल किए जा सकते हैं, ठीक है। So subclass can directly access any public member of the superclass. Subclass can include additional data and or methods. ये ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। सो, हम वापस ज़रा आते हैं जनरलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जांपल हम कोई पेंट टाइप की कोई ऐप बना रहे हैं जिसमें हमारे पास तीन मुख्तलिफ़ किस्म के ऑब्जेक्ट्स हैं। सर्कल का ऑब्जेक्ट है, रेक्टेंगल रेक्टेंगल के ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं और ट्राइंगल के ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं, ठीक है। हम क्या कह रहे हैं कि सर्कल का जो है, सर्कल का कलर होगा, सर्कल की कोई एक्स पोजीशन होगी, कोई उसकी वाई पोजीशन होगी, ठीक है। इसी तरह से सर्कल का कोई रेडियस होगा, ये उसके रेलेवेंट जो मेथड्स हैं, कंस्ट्रक्टर है, उसके सेटर्स, सेट मेथड्स लिखे, गेट मेथड्स लिखे और कुछ उसके फाइंड डायामीटर, सर्कमफेरेंस एरिया वगैरह वगैरह। उसके बाद हमने रेक्टेंगल की क्लास लिखी और रेक्टेंगल की क्लास में हमने देखा उसमें जी रेक्टेंगल का कलर है, उसका एक्स पोजीशन है, उसकी वाई पोजीशन है, उसकी विड्थ है, उसकी हाइट है और उससे रेलेवेंट जितने भी मेथड्स थे वो लिखे। इसी तरह से ट्राइंगल की क्लास, ट्राइंगल की क्लास में कलर है, सेंटर एक्स है, सेंटर वाई है, उसकी साइड्स हैं, उनके सेट गेट मेथड्स हैं और कुछ उसके दूसरे बिहेवियर हैं। अगर मैं इनहेरिटेंस का कॉन्सेप्ट, इनहेरिटेंस की पावर को यूज़ नहीं करता तो यहाँ पर इतनी कोड डुप्लीकेशन होगी। ये तो बिल्कुल सिंपल सिंपल क्लासेस हैं, यानी कि जितनी हाईलाइटेड चीज़ हैं ये मुझे हर क्लास में बार बार लिखनी पड़ रही हैं, ये वो कॉमन चीज़ें हैं, ठीक है। तो जनरलाइजेशन क्या कहती है कि जब ऐसे सिनेरियो आपके पास आता है, हमारे पास कॉमन चीज़ें होती हैं, इनको एक्सट्रैक्ट करके एक क्लास बना लो जो जनरलाइज्ड क्लास हो, ठीक है। ये जो जनरलाइज्ड क्लास होती है वो इनहेरिटेंस में सर्व करती है most of the time as parent class, ठीक है। अब इन तमाम चीज़ों को अगर हम देखें, ये जो जितनी कॉमन है, हम कह रहे हैं कि ये एक हम शेप की क्लास बना लेते हैं, उसके अंदर ये कॉमन चीज़ें सारी रख देते हैं। और हमने बात की थी कि जब हम जनरलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन की बात करते हैं तो हमेशा स्पेशलाइज्ड फॉर्म और जनरलाइज्ड फॉर्म में एक रिलेशन एग्जिस्ट कर रहा होगा और वो हमेशा रिलेशन क्या होगा, इज आ का रिलेशनशिप, ठीक है।
इनहेरिटेंस अगर आप कोई अप्लाई कर रहे हैं ना, करना चाह रहे हैं, तो आपने हमेशा ये टेस्ट लगा कर देखना है कि चाइल्ड क्लास इज ए और is a kind of parent class, ठीक है, कि for example circle is a shape, yes, rectangle is a shape, yes, triangle is a shape, yes, ठीक है। इसी तरह दूसरी शेप्स को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। ऐसी इनहेरिटेंस आप नहीं करेंगे जहां पर इज ए का टेस्ट पास ना हो रहा हो, ठीक है। तो जब जनरलाइज फॉर्म हम बना लेंगे, जो जनरलाइज क्लास बनती है वो हमें आ, हमारी पेरेंट क्लास बन जाती है और स्पेशलाइज्ड क्लासेस फिर ये बन जाएंगी। सर्कल, रेक्टेंगल और ट्रायंगल हमारे पास स्पेशलाइज्ड क्लासेस बन जाएंगी। इसमें से ये जितना भी डुप्लीकेटेड कोड था ये सारा निकल जाएगा, ठीक है। तो जब कोड डुप्लीकेट हो रहा है तो इसका क्या मतलब है, हमारे पास एरर के चांसेस बढ़ रहे हैं। जितनी ज़्यादा कोड डुप्लीकेशन है उतने ज़्यादा हमारे चांसेस हैं कि अब हम कोई गलती कर दें, ठीक है। क्योंकि हो सकता है एक जगह पर चेंज करना हो, आपने किसी एक चीज़ में चेंज करना हो, वो आप हर जगह पर वो चेंज ना कर रहे हो जहां पर वो कोड डुप्लीकेट हो रहा है, तो यकीनन एरर के चांसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। अब जनरलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन के कॉन्सेप्ट को अगर हम देखें तो हमारे पास एक जनरलाइज्ड फॉर्म हमने खुद एक्सट्रैक्ट की है। अब सर्कल इज द शेप, तो कौन सी चीज़ है जो सर्कल में होती है? रेडियस या डायमीटर भी आप ले सकते हैं। रेक्टेंगल में क्या है? विड्थ है और हाइट है। इसी तरह ट्रायंगल की तीन साइड्स हैं, ठीक है। ये हमने रिप्रेजेंटेशन यूज की है। और जो नया हमारे पास मॉडल बनेगा वो कुछ इस तरह से बनेगा कि हमारे पास ये पेरेंट क्लास होगी शेप की, इसमें वो सारा कॉमन कोड होगा, और जो दूसरा स्पेशलाइज्ड जो स्पेशलाइजेशन हमने की है वो इन सब क्लासेस में एडिशनल डाटा और उससे रेलेवेंट एडिशनल मेथड्स आ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसको इम्प्लीमेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे। हम कोई छोटी सी एग्जांपल लेंगे, उसमें हम इम्प्लीमेंट करके देखेंगे। Thank you.